दुकान पर समोसा खा लिया और जब डिजिटली पेमेंट करने की बारी आई तो स्मार्टफोन स्क्रीन पर लिखा आया app not loading, not working और आपके पास कैश भी नहीं है। अब आगे जो होगा वो आपको पता है। हम बात कर रहे हैं फोन में चलते चलते अचानक बंद हो जाने वाले ऐप्स की। कितनी चिढ़ होती है वो हम बयां नहीं कर सकते। अचानक से ऐप बंद और स्क्रीन पर नजर आता है apps keeps stopping. App crash होना कहते हैं इसको, और ये सभी के साथ होता है। अब ये होता क्यों है और इससे निजात कैसे मिलेगी, शर्तिया इलाज मिलेगा आज के Tech Mar Khan में। Jugad Par Charcha में बात स्मार्टफोन के मदरबोर्ड और चार्जिंग केबल की, लेकिन पहले टेक जगत की कुछ खबरों से रूबरू होते हैं। सबसे पहली खबर गूगल की तरफ से। पॉपुलर ऐप्स और गेम्स के मिलते जुलते एप्लीकेशन, मतलब जो एक नाम के होते हैं, यूजर्स को कंफ्यूज करते हैं और साथ में लगातार ऐड भी दिखाते हैं। गूगल ने अपनी प्ले स्टोर पॉलिसी में बदलाव करके उन पर लगाम कसने की पूरी तैयारी कर ली है। नई पॉलिसी के बाद नकल करने वाले और बात बात पर पॉपअप में ऐड दिखाने वाले ऐप्स को गूगल बैन करने वाला है। Twitter पर आपको जल्दी ही एक ट्वीट में अलग अलग फॉर्मेट के मीडिया फाइल्स एक साथ पोस्ट करने का ऑप्शन मिलने वाला है। फिलहाल अभी सिर्फ एक इमेज, वीडियो या जी I F he post की जा सकती है। कंपनी ने खुद इस फीचर के बारे में कंफर्म किया है। चलते हैं हमारे दूसरे सेगमेंट Tech Mar Khan की तरफ। खाना खाते खाते अगर मुंह में कंकड़ आ जाए तो दिमाग खराब हो जाता है। ऐसे ही दिमाग का दही तब होता है जब YouTube पर आप कोई वीडियो देखते समय या इंस्टा पर रील्स देखते समय ऐप बंद हो जाए। स्मार्टफोन में आजकल हर काम के लिए एक नहीं बल्कि कई कई ऐप्स होते हैं। ऊपर से देखने पर ये बहुत अच्छा लगता है, लेकिन यही ऐप्स जब क्रैश होने लगते हैं, फ्रीज होने लगते हैं तो बहुत कोफ्त होती है। स्क्रीन पर कोई जरूरी फोन आ रहा लेकिन फोन ऐप अटका पड़ा हुआ है, या फिर ऑफिस में ग्रुप फोटो लेते समय कैमरा ओपन नहीं होता। पेमेंट अटकने पर दुकान वाले भैया जो आपका एक्सरे करते हैं वो अलग ही है। अब ऐसे में जरूरी हो जाता है कि ये समझा जाए कि आखिर ऐसा होता क्यों है और इससे बचने का तरीका क्या है। आखिर ऐप्स फ्रीज होते क्यों हैं? ऐप्स के फ्रीज होने या ओपन नहीं होने की एक वजह फोन में स्टोरेज ना होना या वाईफाई या इंटरनेट का कमजोर होना भी हो सकता है। अगर ऐसा होता है तो आपको स्क्रीन पर या ऐप में मैसेज मिलता है, लेकिन कई बार सब सही होते हुए भी ऐप अचानक से स्टॉप हो जाता है। ऐप को लगातार इस्तेमाल करने या किसी गेम को खेलते समय भी अगर ऐसा होता है तो उसका कारण स्मार्टफोन का अधिक गर्म होना है। एंड्रॉयड स्मार्टफोन में इस प्रोसेस को थ्रॉटलिंग कहते हैं, जिससे या तो ऐप को बंद कर दिया जाता है या फिर ऐप की परफॉर्मेंस को स्लो कर दिया जाता है। सॉफ्टवेयर अपडेट के बाद भी ऐसी परेशानी देखी जाती है। सॉफ्टवेयर अपडेट से हमारा मतलब फोन के ऑपरेटिंग सिस्टम या जो एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो उससे या सिक्योरिटी पैच से है।
ऐसा अपडेट में किसी बग या खामी की वजह से हो सकता है। ये तो हो गया कारण। अब देखते हैं दिक्कत दूर कैसे होगी। सबसे पहले कुछ बेसिक तरीके। अगर स्क्रीन पर app not loading या चेक your data connection का मैसेज आता है तो इंटरनेट या वाईफाई को चेक कर डालिए। फ्लाइट मोड या सिंपल सा रीस्टार्ट आपका काम बना देगा। सेटिंग्स में जाकर नेटवर्क रीसेट करना भी कोई बुरा नहीं है। वाईफाई राउटर को रीसेट करना बहुत सारी प्रॉब्लम का हल हो सकता है। फोन की स्टोरेज ये आपके फोन में कितनी भी हो कम ही लगती है। हैवी ग्राफिक्स वाले गेम और एच डी मूवीज या फिर दोस्त की सलाह पर सिर्फ एक कूपन के लिए डाउनलोड किए गए ऐप्स, ये सब स्टोरेज पर बेजा कब्जा जमाए रहते हैं। सेटिंग्स में जाकर स्टोरेज मैनेजर पर क्लिक कीजिए। ध्यान रहे कोई थर्ड पार्टी apps की जरूरत नहीं है। फ्री अप स्पेस ऑप्शन आपके काम का है। आजकल smartphone में बहुत बेहतरीन तरीके से दिखता है कि कौन सा ऐप स्टोरेज चूस रहा है। गैर जरूरी ऐप्स को डिलीट मारिए, ऐप्स को थोड़ी डांट लगाइए। कहने का मतलब फोर्स स्टॉप। ये प्रोसेस पहले बहुत करना पड़ती थी क्योंकि ऐप्स बैकग्राउंड में रन होते रहते थे, लेकिन आजकल स्मार्टफोन खूब स्मार्ट हो गए हैं तो कम जरूरत पड़ती है। हाँ, अगर आप किसी ऐप के अचानक से बंद होने से परेशान हैं तो सेटिंग्स में जाकर उस ऐप पर क्लिक कीजिए। ऑप्शन में आपको फोर्स स्टॉप मिलेगा। ऐसा करते ही ऐप सीधे जीरो से स्टार्ट हो जाएगा। ऐप कैशे क्लियर करना। ऐप्स को इस्तेमाल करते समय बहुत छोटी छोटी सी फाइल इकट्ठी होती जाती हैं, इनको सिस्टम से क्लियर करना बहुत जरूरी है। अमास पूर्णिमा बोले तो कभी कभार ये प्रोसेस आपको सारे ऐप्स के साथ करनी चाहिए, विशेषकर उन ऐप्स के साथ जो खूब इस्तेमाल होते हैं। क्लियर स्टोरेज, इसको लेकर बहुत सारे भ्रम हैं। अगर आप ऐप इन्फो के अंदर देखेंगे तो आपको क्लियर स्टोरेज और क्लियर कैशे का ऑप्शन अलग अलग नजर आएगा। अगर कैशे क्लियर करने से बात नहीं बनती तो इसको आजमा लीजिए। गूगल जैसे ऐप्स जो कहने को तो कोई स्टोरेज नहीं लेते, लेकिन एक समय के बाद इनके अंदर जी बी में डेटा सेव हो जाता है। इसको क्लियर करने से ऐप मक्खन जैसे चलने लगते हैं। एक कदम पीछे लीजिए, ये बहुत काम का और मज़ेदार तरीका है। आपके smartphone में तमाम प्रीलोड ऐप्स होते हैं, जैसे गूगल के ऐप्स, इनको डिलीट तो किया नहीं जा सकता। ऐसे में अगर ये ऐप्स फ्रीज हो रहे हों तो प्ले स्टोर में जाकर इनका अपडेट अनइंस्टॉल कर दीजिए। ऐप एक स्टेप पीछे के वर्जन में आ जाएगा और बहुत मुमकिन है कि आपकी दिक्कत दूर हो जाएगी। ये ट्राइड एंड टेस्टेड तरीके हैं जो ऐप की क्रैश लैंडिंग को स्मूथ लैंडिंग में बदल देते हैं। हाँ, ऐप इंस्टॉल करना या फिर फैक्ट्री रीसेट करना भी एक ऑप्शन है, लेकिन वो जब सारे दरवाजे बंद हो जाएं। अब करते हैं Jugad Par Charcha. Jugad Par Charcha में राहुल कुमार का सवाल है। राहुल कह रहे हैं कि सैमसंग के M thirty one S smartphone के बहुत से फोन के मदरबोर्ड उड़ जा रहे हैं और कंपनी वारंटी में भी पैसा ले रही। राहुल, ऐसा कोई मामला हमारे संज्ञान में तो नहीं है, लेकिन मदरबोर्ड उड़ने का कारण अगर कंपनी की शर्तों को पूरा नहीं करता तो कंपनी चार्ज कर सकती है, जैसे फोन का गिरना, पटका जाना या फिर पानी में बहुत देर तक पड़े रहना। अगर फ़ोन ख़राब होने की बजाय इनसे अलग है और कंपनी आपसे पैसे चार्ज कर रही तो आप कानूनी कार्रवाई कर सकते हैं। दूसरा सवाल है नरोत्तम दास का। नरोत्तम अच्छी केबल से फ़ोन चार्ज करते हैं फिर भी फ़ोन धीमे चार्ज होता है। नरोत्तम, सिर्फ अच्छी क्वालिटी ज़रूरी नहीं है बल्कि कंपेटेबिलिटी देखना भी बहुत ज़रूरी है। केबल अच्छी है लेकिन पावर कम जनरेट करती है तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसलिए सबसे बढ़िया तरीका है कि जिस कंपनी का फ़ोन है उसकी केबल इस्तेमाल कीजिए। ये था आज का हमारा लल्लन टेक शो। कैमरे को संभाला है जतिन ने, मैं हूं सूर्यकांत। देखते रहिए Lallantop.